कांग्रेस में एक साथ तीन तीन मुख्यमंत्री के दावेदारों ने हरियाणा चुनाव में पार्टी का बेड़ा गर्क कर दिया है। कांग्रेस आला कमान सबको खुश करने के चक्कर में हरियाणा तो गवा दिया, वहीं कांग्रेस के एक वरिष्ठ नेता की माने तो वे कह रहे हैं कि हमारे नेताओं ने ही बीजेपी को हरियाणा की सीएम की कुर्सी गिफ्ट में दी है। हरियाणा के पूर्व सीएम भूपेंद्र सिंह हुड्डा का राजनीतिक सफर इस चुनाव के बाद खत्म हो सकता है, लेकिन Randeep Surjewala या Kumari Selja की भी मुश्किलें बढ़ सकती है, क्योंकि कांग्रेस की तीसरी बार हार से यह साबित हो गया है कि हुड्डा जाट के अलावा और दूसरे वर्गों को साध नहीं सकते। ऐसे में सवाल उठता है कि हरियाणा में कांग्रेस की हार के कौन-कौन से कारण हैं। कांग्रेस एग्जिट पोल के नतीजे से काफी उत्साहित नजर आ रही थी। मंगलवार को सुबह 10 बजे तक तकरीबन बीजेपी कांग्रेस से काफी पिछड़ रही थी, लेकिन एकाएक चमत्कार शुरू हुआ और बीजेपी 36 से सरसरा कर बावन तक पहुँच गई। इसके बाद से लगातार बीजेपी तकरीबन दोपहर 12 बजे तक उनचास से 50 सीटों पर बढ़त कायम कर रखी थी। इस बीच बावन सीटों से घटकर कांग्रेस 35 सीट पर पहुँच गई। लगभग एक दर्जन सीटों पर हार जीत का अंतर 1000 से 2000 मतों के बीच होने का अनुमान भी बताया जा रहा है और अंत में बीजेपी तीसरी बार हरियाणा में सरकार बनाने में सफल रही। वहीं कांग्रेस विपक्ष में बैठने वाली पार्टी बन गई। हरियाणा में बीजेपी क्यों लगातार तीसरी बार सत्ता में आई, इसके कई सियासी कारण हैं। बीजेपी आलाकमान ने अपने नेताओं को संयमित रहने को कहा, साथ ही ग्राउंड लेवल पर कार्यकर्ताओं में ऊर्जा का संचार किया। हार मान चुके कार्यकर्ताओं के अंदर विश्वास जगाया कि अंतिम सांस तक लड़ो, पीएम मोदी और केंद्र सरकार की योजनाओं को जनताओं को बताओ। लेकिन उसके इतर हरियाणा में कांग्रेस ने क्या किया? एक तरफ पूर्व सीएम भूपेंद्र सिंह हुड्डा लगातार चुनाव प्रचार में व्यस्त थे, तो Kumari Selja दिल्ली में आकर बैठ गई। कहा गया कि उनके नेताओं को टिकट नहीं मिलने से नाराज होकर दिल्ली आ गई है। वहीं Randeep Surjewala भी सीएम पद को लेकर खुलकर बोल रहे थे। यहां तक कि एग्जिट पोल के नतीजों के बाद भी बोल रहे थे कि मैं सीएम पद के लिए सबसे फिट हूं। लेकिन स्थिति ये है कि जिस सीट पर बेटे को टिकट दिलवाया वहां पर भी बीजेपी जीत गई। दरअसल हरियाणा चुनाव प्रचार के ऐलान के बाद से ही कांग्रेस में हुड्डा वर्सेस ऑल कैंपेन शुरू हो गया था। Kumari Selja और सुरजेवाला दोनों सीएम पद पर दावा ठोकने लगे थे। टिकट बंटवारे में भी हुड्डा का जलवा ही कायम था। ऐसे में नाराज होकर सैलजा और सुरजेवाला दिल्ली पहुँच गए। वहीं भूपेंद्र सिंह हुड्डा चुपचाप चुनाव प्रचार में लगे हुए थे। भूपेंद्र सिंह हुड्डा और उनके बेटे दीपेंद्र सिंह हुड्डा दोनों लगातार गाँव से लेकर शहरों की सियासी खाक छान रहे थे। लेकिन कांग्रेस आला कमान को लग रहा था कि हुड्डा की वजह से कांग्रेस सत्ता में आ जाएगी। इसके साथ ही लोकसभा में प्रदर्शन और 10 सालों का anti-incumbency से बीजेपी खुद बाहर हो जाएगी।
रही सही कसर पहलवान और किसान पूरा कर देंगे। बताया तो ये भी जा रहा था कि राहुल गांधी और प्रियंका गांधी के अति आत्मविश्वास ने कांग्रेस को काफी नुकसान पहुंचाया है। राहुल गांधी ने बेशक Kumari Selja और हुड्डा की मीटिंग करवाई और हाथ मिलवाया, लेकिन दिल नहीं मिलवा पाए, जिसका असर ये हुआ कि Dalit vote bank में बीजेपी से सेंध लगा लिया। बीजेपी को लोकसभा चुनाव में जो नुकसान पहुंचा था उसकी भरपाई विधानसभा चुनाव में कर ली। दूसरी तरफ कांग्रेस लोकसभा में पांच सीट जीतकर Dalit vote bank पर जो एकाधिकार समझ रही थी, उसको विधानसभा चुनाव में झटका लगा है।